ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं। हमारे अभियान का सहयोग करने के लिए वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं।
नमस्कार साथियों, चलचित्र अभियान में आपका स्वागत है। NRC, NPR और CAA को लेके पिछले एक महीने से जो पूरी पूरे देश में प्रदर्शन चल रहे हैं और दिल्ली में प्रदर्शन होने के बाद जिस तरह से पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जो पुलिस का दमन बढ़ा है, उस दमन को समझने के लिए आइए बात करते हैं एडवोकेट अक़रम अख़्तर चौधरी जी से, जो एडवोकेट हैं और एक मानवाधिकार कार्यकर्ता भी हैं। इस विरोध प्रदर्शन के चलते मुज़फ़्फ़रनगर, शामली और मेरठ में कितनी मुस्लिमों की गिरफ्तारियां हुई है और अभी तक कितने जेल में हैं?
देखिए, पश्चिमी यूपी में लगभग पंद्रह और सोलह में जो दिल्ली में प्रदर्शन हुए और उसमें बड़े लेवल पे जो कार्रवाई हुई दिल्ली में, उस उसको देखते हुए इन चार पांच ज़िलों में, ख़ासकर मेरठ, मुज़फ़्फ़रनगर, शामली, सहारनपुर और बागपत, तो यहाँ पे भी कुछ हलचल हुई। तो लोगों ने चाहा कि हम विरोध करें और विरोध जताएं। तो विरोध जताने का तरीका उन लोगों ने ये अपनाया कि वो ज्ञापन दें और जिलाधिकारी या उप जिलाधिकारी एसडीएम को हम ज्ञापन दे करके इस कानून के विरुद्ध हम अपनी जो इच्छा है वो जताएं। तो उसके चलते यहाँ पे शामली, मुज़फ़्फ़रनगर, सहारनपुर यहाँ देखा गया कि फ़र्जी एफ I R दर्ज कर ली और फिर अरेस्टिंग शुरू हो गई। पहले ये है कि एक सौ इक्यावन सी आर पी सी की जो धारा होती है उसके अंतर्गत लोगों को डिटेन करना शुरू किया, वो सत्रह अठारह में ही शुरू कर दिया। और शामली में लगभग पैंतीस या छत्तीस लोगों को जेल भेज दिया एक सौ इक्यावन में। और वो जेल नहीं भेजना था, उनकी ज़मानत भी दे सकते थे उप जिलाधिकारी, लेकिन उनको जेल भेज दिया। वो पंद्रह दिन बीस दिन ऐसा लोग रहे हैं। तो शामली से लगभग छत्तीस पैंतीस छत्तीस लोग गए हैं। यहाँ भी जो दो तीन एफ I R हुई, लगभग आठ सौ लोगों के ख़िलाफ़ एफ I R हुई है कैराने में, शामली में, ये सब मिला जुला करके कई सारी एफ I R हुई, चार पांच गंभीर धाराओं में बाद में एफ I R भी की हैं। जिन लोग जो लोग एक सौ इक्यावन में जेल भेजे उनके खिलाफ फिर एक सौ तिरपन ए गंभीर धाराओं में एफ I R दर्ज की।
क्या लोग मरे भी हैं?
मुझे नहीं, शामली में तो नहीं है, लेकिन मुज़फ़्फ़रनगर में जो उन्नीस तारीख और बीस तारीख की जो घटनाएं हुई हैं तो उसमें आ, लोग जैसे विरोध प्रदर्शन कर रहे थे तो पुलिस ने लाठीचार्ज किया, पत्थरबाजी हुई, पुलिस के साथ कुछ उपद्रवी और साथ में पुलिस ने जो यहाँ से भी बुलाया हो वो भी आ, सामने आ रही है चीज़ें। तो वहाँ उसमें फायरिंग भी हुई। तो मेरठ में तो लगभग पाँच पाँच से छः लोगों की मृत्यु हुई है, उसमें पुष्टि भी हो गई है। और मुज़फ़्फ़रनगर में भी जो है शुरू के दिन सौ से डेढ़ सौ के बीच लोगों को डिटेन किया था। बड़ी संख्या में लोग जो बच्चे उसमें माइनर थे, जिनको बुरी तरह कस्टडी में रख कर के टॉर्चर किया गया। जेलों में जो बंद हैं, मुज़फ़्फ़रनगर की मैं बात कहूँगा, जिन साथियों से मिल के आए हैं, लगभग कोई ऐसा साथी है जिसको चोट नहीं है हाथ पे, पैर पे, और पंद्रह से बीस तो ऐसे साथी हैं ऐसे जो जिनको जेल में बंद किया गया कि उनके हाथ और पैर में फ्रैक्चर है, टूटे हुए हैं, बहुत बुरी स्थिति है उन लोगों की। सहारनपुर में जो एफआईआर हुई उसमें कोई आ, आ, बड़ी संख्या में लोगों को गिरफ्तार नहीं किया गया, लेकिन एफआईआर जो हुई है वो लगभग 1600 लोगों के विरुद्ध हुई है।
अच्छा सर, जो ये योगी सरकार का संपत्ति जब्त करने का जो आदेश है, इस पर आपका क्या कहना है?
आ, जो आदेश, जो जो नोटिस लोगों को दिए जा रहे हैं, तो शुरू में जिन लोगों को जेल भेजा था सत्तर बहत्तर के विरुद्ध, तो उनका नाम के अनुसार वो कि इनकी प्रॉपर्टी को अटैच किया जाएगा, लेकिन वो इतना आसान नहीं है। जहाँ घटनाएं हुई हैं उनके आसपास जिनके मकान थे तो उनको चिन्हित करके नोटिस दिए जा रहे हैं कि आओ जवाब दें, चार दिन में, एक हफ्ते में जवाब दें, अन्यथा आपके विरुद्ध जो है मान लिया जाएगा कि आप इसमें शामिल थे। तो वो नोटिस एक हवाला दिया जा रहा है कि 2010 का एक इलाहाबाद हाई कोर्ट का जजमेंट है, जो जिसको गलत तरीके से एक तरह से सरकार द्वारा गलत तरीके से इस्तेमाल किया गया है कि बिना किसी दोषी करार दिए गए, भाई आप जब कोर्ट में कोई दोषी होगा, कोर्ट ऑफ लॉ के द्वारा किसी को दोषी करार दिया जाएगा, तो तभी आप, अभी साबित नहीं हुआ कि किसने आगजनी की, किसने लूटपाट की, किसने हिंसा भड़काई, तो उससे पहले ही आप जो है लोगों को अगर नोटिस दे रहे हैं तो मैं समझता हूँ वो आ, किसी भी आ, कानून के नज़रिए से वो सही नहीं है। तो बहुत सारी बड़ी संख्या में लोगों को नोटिस दिए जा रहे हैं, उनको बुलाया जा रहा है कि वो आप वो जवाब दें। तो नोटिस ये एक जल्दबाजी में एक लिया गया निर्णय है, इसकी कोई लीगल बाध्यता नहीं है।
हाँ सर, आप जैसे जो सामाजिक कार्यकर्ता हैं, उन लोगों को किस तरह की समस्या हो रही है काम करने में, क्या उनकी भी गिरफ्तारियाँ की जा रही हैं?
अगर सामाजिक कार्यकर्ता या लॉयर, क्योंकि जो एडवोकेट्स होते हैं वो पहला उनका कर्तव्य भी होता है ये कि जिसको ज़रूरत है कानून की वो थाने भी जा सकते हैं और वो अधिकारियों से भी मिल सकते हैं अपनी बात रखने के लिए, जहाँ भी जो लीगल पॉइंट ऑफ व्यू है उसको रखने के लिए, या जो जो वादी है उसको लॉयर की ज़रूरत रहती है। तो पहले ही दिन से जब मैं देख रहा था 20 तारीख में जो हुआ, तो हम लोगों ने कोशिश की थानों में जाने की, तो वहाँ जहाँ डिटेनी को रखा गया था, खासकर मुज़फ़्फ़रनगर में पुलिस लाइन के बाहर, तो अंदर किसी को नहीं जाने दिया गया। इवन परिवार के लोगों को कुछ कपड़ा और खाने पीने की चीज़ें तक अलाउ नहीं की गई। दो दो घटनाएं ऐसी आई हैं सामने। अगर उन्होंने थाने जाने की कोशिश की है या फिर थोड़ा सा भी आर्ग्यूमेंट किया है पुलिस के साथ, तो उनको भी डिटेन कर लिया है। एक मुनीर है जो शामली कोतवाली द्वारा जिनको डिटेन किया गया, वो लॉ स्टूडेंट है फाइनल ईयर के, अभी वो लॉ कंप्लीट कर लेते, तो उन्होंने जाके पूछा कि उनको भाई, उनके भाइयों को डिटेन कर लिया गया, कहाँ रखा है बता दीजिए, तो उनको डिटेन करके उनको भी जेल भेज दिया। पहले एक सौ इक्यावन में चलान किया, फिर एक सौ एक सौ तिरपन ए और one forty one eighty eight और फाइव ज़ीरो फाइव पाँच सौ पाँच I P C की धाराओं में उनको जेल भेज दिया गया। आ, एक, एक वकील बाहर से आए थे, कैराना कचे जो तहसील है, तहसील परिसर से ही उनको उनके साथी जो थे उनको उठा लिया गया और वो ज़मानत की प्रक्रिया में लगे हुए थे, तो उनको भी उठाकर, वो राजस्थान से थे, कोटा से थे, तो वो यहाँ फैक्ट फाइंडिंग के लिए आए थे और यही जो कार्यकर्ता हैं उनको एक तरह से लीगल सपोर्ट देने के लिए आए थे। तो वो ज़मानत के लिए एसडीएम कोर्ट गए। एसडीएम कोर्ट से जब वो वापस आ रहे थे, एसडीएम कोर्ट से जब वो वापस आ रहे तो वहीं से उनको शामली पुलिस ने उठाकर जेल भेज दिया।
अच्छा सर, जो ये जहाँ जहाँ पे भी हिंसाएं हुई हैं और ये देखा जा रहा है कि जहाँ जहाँ पे भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी और जहाँ पे पुलिस भारतीय जनता पार्टी के अंतर्गत आती थी वहीं पे हिंसाएं हुई हैं, इसकी क्या वजह रही?
इसका कारण एक बड़ा ये है कि राज्य सरकार द्वारा अनऑफिशियली एक आ, आ, ये मैसेज दिया गया पुलिस को कि किसी भी तरह का जो विरोध है, चाहे वो शांतिपूर्ण हो या फिर आ, आ, किसी भी तरह का हो, सड़कों पे लोगों लोगों दिखने नहीं चाहिए, इवन गलियों में लोग इकट्ठे ना हो पाएँ। तभी जल्दबाजी में एक सौ चालीस चौवालीस जो है जगह जगह लगाई गई, हर ज़िलों में लगा दी गई एक सौ चौवालीस, क्योंकि आपको एक सौ चौवालीस की कोई यहाँ लगाने की ज़रूरत ही नहीं थी। यहाँ कोई वायलेंस नहीं हो रहा है, यहाँ कोई वो वो नहीं है, पीसफुल लोग, मतलब एक शांतिपूर्ण तरीके से लोग अपनी बात रखना चाह रहे थे, इसका विरोध प्रकट करना चाह रहे थे, तो उसको दबाने की कोशिश की गई है। और पुलिस को जो अधिकारी हैं, जो जिन लोगों को पकड़ के लेके गया है, उन्होंने हमसे क्लियरली कहा है कि आ, पुलिस का जो रवैया था वो इस तरह का था कि किसी भी हद तक वो जा सकते हैं। तो पुलिस की बर्बरता एक सामने सीधे तौर पर सामने आई है, तो उसमें राज्य सरकार कहीं ना कहीं इसकी जिम्मेदार है। राज्य सरकार के द्वारा ये मानव अधिकारों का तो हनन है ही है, बल्कि ये कह लीजिए कि जो सिविलाइज्ड कंट्री है या सिविलाइज्ड स्टेट है, वहाँ पे ये एक तरह से कह लीजिए कि ये डिक्टेटरशिप डिक्टेटरशिप की एक पहचान है।
हाँ, उत्तर प्रदेश को आप अब के दौर में किस तरह से देख रहे हैं?
उत्तर प्रदेश में जैसे इंटरनेट बंद हुआ और फिर एक 144 जल्दबाजी में लगाई गई और पहली चीज़ ये है कि लोगों से बात करने की कोशिश नहीं की गई, पुलिस प्रशासन ने बिल्कुल भी लोगों की बात नहीं सुनी है। CAA के समर्थन में जो समर्थन में रैलियां हो रही हैं वो पुलिस की निगरानी में सब पुलिस तैनात है, पैरामिलिट्री आरएएफ वगैरह लगाई गई है और वहाँ सुकून से हो रही है। अगर यही तरीके इसी तरीके से लोगों को कहा जाता कि आप, आप तुम्हें हक है अपनी आवाज़ रखने का, आप रैली निकाल सकते हैं, लेकिन इसके ये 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 तरीके होंगे, आप रैली निकालिए, आप आ, जो है आ, आ, हिंसा मत फैलाइए, पीसफुल तरीके से आप रैली निकालिए। तो ये जो कम्युनिकेशन हुआ है ना, वो सरकार ने करना ही नहीं चाहा। सरकार का उद्देश्य ही नहीं था कि वो प्रदर्शनकारियों से बात करे या उनको समझाए। तो ये एक बहुत बड़ा फेलियर है उत्तर प्रदेश सरकार का कि वो दबाना चाहती थी, वो बात नहीं करना चाहती थी।
जो ये NRC के ख़िलाफ़, NPR के ख़िलाफ़ और ये CAA के ख़िलाफ़ जो भी दौर रहा है, ये दौर चल रहा है, इसमें जो राजनीतिक राजनीतिक लोग हैं उनका कितना हस्तक्षेप रहा है जनता के हित में?
देखिए, बड़े नेताओं की तो मैं बात नहीं करता हूँ, लेकिन जो कम्युनिटी लेवल पे छोटे मोटे भी लीडर हैं, वार्ड मेंबर हैं, छोटे मोटे काम कराते हैं, तो उनको तो पहले ही सरकार ने फ़ोन करके या जो सरकार की जो पुलिस है, एडमिनिस्ट्रेशन है लोकल, उन्होंने डराया धमकाया है। इवन मुज़फ़्फ़रनगर की मैं एक घटना बताऊं कि एक लोकल लीडर हैं, उनको नोटिस दे दिया गया 144 के अंतर्गत कि आप बाहर नहीं निकलेंगे, अगर निकलेंगे तो आपको अरेस्ट किया जाएगा। कम्युनिटी लीडर से तो कोई बात ही नहीं, उस उनको डराया गया पहले। अगर उनसे उनको ट्रस्ट में लिया जाता, उनको कॉन्फिडेंस में लिया जाता, तो ये आ, मेरा ख्याल है ये नौबत नहीं आ पाती। तो सरकार का फेलियर ये रहा कि उसने बिल्कुल भी कम्युनिकेशन नहीं की लीडरों से। बाकी जो लीडर थे वो डरे हुए थे, वो तो पहले ही घरों से बाहर नहीं निकले। उसके बाद भी जो घटनाएं हुई हैं, उसके बाद भी जो ज़रूरत थी जहाँ भी थी, तो लीडर जो कम्युनिटी के लीडर हों या चाहे किसी पॉलिटिकल पार्टी के लीडर हों, कुछ लीडर आ, मतलब सामने आए हैं। आ, कह लीजिए अगर प्रियंका गांधी निकल के आई हैं और वो पीड़ितों से मिली हैं, अलग अलग जगह पर जहाँ घटनाएं हुई हैं वहाँ गई हैं, या और भी इस तरह के लीडर हैं। कुछ पार्टियों ने आ, आ, जो है जो जो पीड़ित थे उनको आ, आ, कुछ कानूनी मदद या कह लीजिए कुछ फाइनेंशियल सपोर्ट देने की बात की है, तो वो एक अलग वो है। लेकिन ये कह लीजिए कि ग्राउंड पे जो कम्युनिटी की लीडरशिप होती है या कम्युनिटी के साथ सहानुभूति होती है कि उनको समझाना बताना, तो वो उस स्तर पे बिल्कुल लीडरशिप सामने नहीं दिखी।
इस पूरे दौर में आपका खुद का अनुभव क्या रहा है?
खुद का अनुभव यही है, जितना हम आगे बढ़ते जा रहे हैं और हम जितना हम डेवलप हो जा हो जा रहे हैं, जितना हम कह लीजिए कि हम लिबरल होते जा रहे हैं, हमारे चीज़ें नए नए इवोल्यूशन आ रहे हैं, मतलब नई चीज़ें सोशल मीडिया और ये सारी चीज़ें हैं, नई नई टेक्नोलॉजी आ रही हैं, तो उसके बढ़ते हुए और हम हमारी सोच हम में वृद्धि हो रही है, तो ये देखा जा रहा है कि आप सवाल ही नहीं उठा सकते कि आप क्या मानवाधिकार रह गए और क्या मानवाधिकारों का सवाल वो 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 कहीं उत्तर प्रदेश में दिखता ही नहीं है। और लोग जो सवाल उठाते हैं तो उन पे फर्जी मुकदमे दर्ज होते हैं।
आ, सर, चलचित्र अभियान में अपनी बात रखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और साथियों, बने रहिए चलचित्र अभियान पे और इसी तरह की आपको अपडेट मिलती रहेगी।